हमारे साथ निपूर्ण भी जुड़ गए है निपूर्ण ये बड़ी राहत मानी जा रही है राहूल गांधी के तरफ से बहुत सारे जो तरक थे वो भी रखे गए थे और सत रुख भी देखने को मिला सुप्रिम कोट का दूसरी तरफ अगर कहा जाए क्योंकि पूर्णेश म कोट में जो चीफ जुडिशियल मेजिस्ट्रेट का ओर्डर था उसके खिलाप अपील लंबित है सेशन्स कोट के पास इसलिए मेरिट पर बात नहीं करेंगी यानि यह जो दलीले हैं इनकी बात नहीं की है सुप्रिम कोट ने सुप्रिम कोट ने कहा है सिर्फ हम यह कहना च पाएंगे वाइनाड की जो स्थिती वनीतिया सहज उसको लेकर कितनी रहत है राहूल गांधी के चुनाओ लड़ने की कोई नौबत नहीं है राहूल गांधी वाइनाड के संसत थे और अब उनकी सदस्यता बहाल हो जाएगी मैं यही आपको बताने की कोशिश कर रहा था चुनाओ तो वो 2024 में लड़ेंगे अब जब उनकी दोस्थ सिद्धे पर सुप्रिम कोट ने रोक लगा दिया है रोक लगाने का सबसे बड़ा आधार इसी बात को माना है कि अगर दो साल से कम सजा होती एक दिन की भी तो वो सं प्रतीनिदी के बिना है बिल्कुल अब बिल्कुल ने बुल जिस तरीके से पूरी तस्वीर बर रही है अब यह जो सेशन्स कोट का मामला है फिलाल जो रोक लगी इस सजा पर यह इसे फौरी रहत माने या इस्थाई रहत माने देखें यह फौरी रहा थे यह अंतरिम रहा थे अब जब भी सेशन्स कोट मान लिजए कि सेशन्स कोट कल को फैसला देता है और इसी दो साल की सजा को परकरार रखता है तो यह सारी अयोगिता फिर से रहुल के रास्ते में आ जाएगी लेकिन अगर सेशन्स कोट परी कर द सजा को घटा कर दो साल से डेड़ साल कर देता है तब भी ये बात खतम हो जाएगी यानि जब टक सेशन पोर्ट फैसला नहीं देता है तब तक दोश सिद्धी पर रोक है उसके बाद की जो स्थिती बनेगी सपर अलग से बात की जाएगी सेशन सकोड कभ तक फैसला देगा अभी ये तय नहीं है। निपूर एक वाड़ सवाल इस पैसले के बाद क्या राहूल गांदी इस सत्र में या फिर अगले सत्र में संसद में दिख पाएंगे। देखें इसमें ऐसे मामलों में ये स्तिती बनती है कि लोगसभा सचीवाले ने एक अधिसूचना जारी कर दी कि वाइनाड की सीट खाली है राहूल सदस्य नहीं है चोकि यही कानून है। ईससे बच नहीं सकता था कि जब 2 साल की सजा मिल गई थी उनको तो यह अधिसूचना जारी की गई थी अब इसको विड्रो करते हुए एक अधिसूचना जब जारी होगी ऑप्चारिक कि पुरानी अधिसूचना को विड्रो किया जा रहा है तब जाकर राहूल संसद में ज पत्रकारता का मतलब है सही जानकारी कठा करना और तत्थे बताना पत्रकारता जितने महत्वपून दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जुरूद है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात 9 बजे प्राइम सोबवार से शुक्वार रात 9 बजे सिर्फ एबीपी निउस पर एबीपी निउस आपको रखे आगे